नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 40 इयर्स है और ये गल्फ कंट्री में रह रहे भारतीय व्यक्ति है। इनका एक ही सवाल है, ये Tech farming में आना चाहते हैं। अभी ये बैंकर है, यानी बैंक में जॉब कर रहे और ये बैंक की जॉब छोड़कर farming में आना चाह रहे हैं। तो क्या इनके लिए उपयुक्त रहेगा? हंड्रेड परसेंट इनके लिए अभी टर्निंग पॉइंट आ रहा है जीवन का, कंप्लीट यू टर्न आएगा इनके जीवन में और अच्छी खासी सफलता भी इनको मिलेगी। ठीक है, एक दो पड़ाव ऐसे आएंगे राहु रेखा है जिसके कारण से थोड़ी सी तकलीफ आ सकती है, पर ओवरऑल उन राहु रेखाओं को अगर निगलेक्ट भी कर दे, ऐसी कोई बहुत बड़ी राहु रेखाएं नहीं है, पर उन्हें निगलेक्ट भी कर दे तो उसके सामने पॉजिटिव साइनें ज़्यादा है प्रोग्रेस के लिए, बहुत ज़्यादा है। तो आने वाला समय इनके लिए अति उत्तम रहने वाला है। अब Tech farming यानी farming ही हुई, उसे टेक्नोलॉजी के रूप में आप यूज़ करके कोई उगाना चाहो तो farming के लिए कहीं ना कहीं हमारे हाथ में उस तरह का हाथ होना चाहिए, लाइनें ये डार्क कलर की होनी चाहिए। तो इनके लिए farming में मेरी कोई ना नहीं है। मैन्युफैक्चरिंग, farming, फाइनेंस, उसके अंदर ये उस फील्ड में जा सकते हैं, कोई किंतु परंतु इसमें है नहीं। अब इनके पाम को हम एनालाइज करते कि इनके स्टार्ट करने से कैसा कैसा पड़ाव आएगा, वो सारी चीज़ें भी हम देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर ये दो उंगलियां जब किसी व्यक्ति के हाथ में ऊपर हो तो ऐसे लोग समय पर जो निर्णय लेना होता है वो ले नहीं पाते, पर ये निर्णय इनके लिए काफ़ी उत्तम रहेगा ये उंगलियां होने के बावजूद। ठीक है, शुरुआत करते एक आध साल इतना अच्छा नहीं जाने वाला है, पर उसके बाद ट्रिमेंडस ग्रोथ इनके हाथ में लिखी हुई है। तो ये जब उंगलियां ऊपर रहती है तो व्यक्ति समय पर निर्णय नहीं ले पाता और उसके बाद पछतावा होता है कि मैंने ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था। और ये जो Tech farming करना चाह रहे, ये जिस गल्फ कंट्री में रह रहे वर्तमान में, वहाँ पर भी करना चाह रहे और प्लस इनके इंडिया में भी खेत है पापा के द्वारा लिया हुआ, तो उसमें भी ये ये वस्तु करना चाह रहे। ये पाम कंप्लीट स्क्वायरिश है, तो ऐसे लोग मेहनती होते हैं और मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाते, हार्ड वर्कर होते हैं। यहाँ से चौड़ाई कम है, यहाँ चौड़ाई ज़्यादा है, तो ऐसे लोग या तो जॉब करते या पार्टनरशिप करते।
फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जीत होगी। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वहाँ चुप रहे। और मांसल भी है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति भी होता है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और फास्ट निर्णय लेते हैं। और ये उंगली फर्स्ट फैलेंज गुरु की उंगली से ऊपर जा रही है, तो ऐसे लोग हिम्मती स्वभाव के होते हैं। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो बहुत आसानी से लेते और जीवन का आनंद लेने वाले लोग होते हैं। समय कैसा भी जाए जीवन का आनंद जरूर लेते। यहाँ पर देखें तो ये उंगली भी फर्स्ट फैलेंज के ऊपर तक पहुंच रही है, सूर्य की उंगली के। तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी वस्तु में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। बुध पर्वत के पास अगर इनकी जो मैरिज लाइन है, जो जीवन साथी लाइन है, ये अगर इस तरह की फॉर्मेशन होगी तो हंड्रेड परसेंट इनको जो जीवन साथी मिला होगा वो डोमिनेट किस्म का होगा, यानी उनकी जो मानसिकता होती है कहीं ना कहीं डोमिनेट टाइप की रहती है। जब किसी व्यक्ति के हाथ में इतनी बड़ी बड़ी लाइनें हो तो व्यक्ति सुंदर भी होता है, वाणी उसकी मीठी होती है, बिजनेस सेंस काफ़ी पावरफुल होता है। और ये पार्ट जब उभार होता है तो व्यक्ति को नाम के प्रति ज़्यादा जिज्ञासा होती है। छोटा भी काम करे तो ऐसे लोगों को लगता है कि मेरा नाम होना चाहिए, और इनको फेम साइन भी इनके हाथ में है। ये देखिए यहाँ पर, और ये ऐसी जगह पर बनी है, ये नेशनल इंटरनेशनल फेम दिलाएगी और विदेश से धन प्राप्ति के योग भी बनेंगे। अब इनके हाथ में एक स्क्वायर साइन भी है। मैंने इनको पूछा भी क्या आपका इंटरनेशनल लेवल का काम है, तो इन्होंने ना कहा, पर ये स्क्वायर साइन अपना फल तो दिखाएगा ही, या तो इनके द्वारा या इनके संतानों के द्वारा। मल्टी सिटी का काम यानी इंटरनेशनल लेवल का काम होगा जरूर। हो सकता है ये जो farming में जा रहे, इनके हाथ में साइनें अच्छी है, तो ये काम भी हो सकता है ये इंटरनेशनल लेवल पर लेकर जाए, ये पूरी पॉसिबल है। और ये साइन अपनी आय से अधिक अच्छी तरह रहने वालों के हाथ में भी होती है, यानी वो फल भी देती है साथ साथ में। आसपास के लोगों को लगता है इनके जीवन में तो बल्ले बल्ले। और ऐसे स्क्वायर एक नहीं है, ये ये भी स्क्वायर है। तो इंटरनेशनल लेवल का काम तो हंड्रेड परसेंट इनके जीवन में रहने वाला है। अब इनकी साइनों को देखने की कोशिश करते हैं।
एक साइन यहाँ पर है, एक साइन इस जगह पर है, एक यहाँ पर है। ये सारी छोटी छोटी है और ये साइन पर आने के पहले और कोई साइन है कि नहीं देखते हैं। ये देखिए, एक साइन यहाँ पर भी है। अब इनके बड़ी साइन पर लेकर चलता हूँ। एक यहाँ पर भी है। और सबसे बड़ी साइन ये देखिए, मैं क्लोजअप में आऊँगा तभी भी ये आंखों से बिना इंक के भी दिख रही है। ये तो इंक लगा हुआ है, पर मेरे पास ऐसा भी फोटो है इनका एकदम शार्प। ये जो साइन है इनको काफ़ी अच्छा, अच्छी ग्रोथ देगी इनको, काफ़ी अच्छी। और दूसरे भी सिम्टम इनके हाथ में काफ़ी उत्तम है। और यहाँ ट्रायंगल भी बनता है, तो व्यक्ति अपने मन की इच्छाएं लगभग पूरी करता है इस ट्रायंगल की वजह से। और मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी इनके हाथ में है, तो जीवन में मल्टीपल प्रॉपर्टी अभी ये बनाएंगे। यहाँ पर बड़ी विद्या रेखा भी है, तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज की वजह से लोग इनको पूछ पूछ कर भी काम करते हैं। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। यहाँ पर मुझे कहीं ना कहीं स्क्वायर साइन नज़र आ रही है। ये व्यक्ति को पुश्तैनी ज़मीन जायदाद का लाभ देती है। और फेट लाइन पर आऊँगा तब फेट लाइन के बारे में डिस्कस करेंगे। और ये लाइन जब जुपिटर की ओर जाती है तो चार बेनिफिट देती है। ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। जो भी कार्य करते हैं, चाहे जॉब या खुद का, व्यक्ति बड़े स्तर का करता है। सरकारी लाभ और पॉलिटिकल लाभ, तो कई लोगों को चारों बेनिफिट मिलती है, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक बेनिफिट मिलती है।
अब चलते जुपिटर माउंट पर। जुपिटर माउंट मुझे कहीं ना कहीं थोड़ा सा टिल्टेड है। अगर इनको बचपन में सर पर जोर पर नहीं लगा होगा या लगा होगा, खून निकला होगा, इनको याद होगा अभी भी, और थोड़ा थोड़ा सर दर्द रहता होगा, तो पति पत्नी के बीच में प्रॉब्लम नहीं आती। अगर ये वस्तु नहीं हो, हुई होगी तो दोनों तरफ में बोलचाली रहती होगी, यानी विवाद रहता होगा। अगर इस तरह की स्थिति है तो मैं इसका उपाय दे दूंगा इनको। यहाँ पर ट्रायंगल भी बन रहा है तो व्यक्ति को पॉलिटिकल लाभ और सरकारी लाभ दिलवाता है, और न भी हो तो भी आम लोगों से ज़्यादा संपन्न होता है। किसी व्यक्ति के हाथ में ये लाइन हो तो कितना भी बड़ा नुकसान कर ले उसका नाम खराब नहीं होता, टिका रहता है। ये नुकसान से बचाती नहीं, नाम खराब होने से बचाती है और कंटिन्यू प्रोग्रेस देती है। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ये जब लाइनें होती है तो व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के स्रोत क्रिएट होते हैं। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवा भावी और धार्मिकता, ये सारे गुण इनमें पाए जाते हैं। इस जगह पर अगर ये क्लियर फोटो आया होता तो चार चांद लग जाते। कहीं ना कहीं मुझे दो से तीन स्टार लग रहे हैं, एक यहाँ पर लग रहा है इंडिविजुअल स्टार, ये एकर्स में ज़मीन का फ़ायदा दिलाता है जो ऑलरेडी इनके पास है भी। यहाँ पर क्लियर कट स्थिति दिख रही है। ये ये आप वीडियो देखने के बाद आप ज़रा यहाँ का फ़ोटो निकाल कर आप खुद ही देख लेना। ऐसे कम से कम दो से तीन स्टार मुझे यहाँ पर नज़र आ रहे हैं और ये देखना ज़रूरी है आपके लिए, क्योंकि आप इसी farming फील्ड में जा रहे हो तो इसका होना ज़रूरी भी है आपके और ज़्यादा डेवलपमेंट के लिए। तो कम से कम इस जगह का क्लोजअप बाद में भी भेज दोगे तो मैं बता दूंगा आपको ड्रॉ करके कि इतने स्टार है। यहाँ कम से कम तीन से चार स्टार के चांसेस है आपके। और ये जो मंगल रेखा पर अगर स्टार होता है तो ऐसे लोग फास्ट काम करते हैं, और इस पर भी मुझे लगता है एक आध दो तो होगा ही, एक तो यहाँ ही लग रहा है। और मंगल अच्छा है तो शारीरिक ऊर्जा व्यक्ति में अच्छी पाई जाती है, अंदरूनी मंगल जब अच्छा हो। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है। हाँ, ये जो लाइन है ये ज़रूर मेहनत ज़्यादा कराएगी इनको जीवन में। और ये जो लाइन है, आ, लाइनें नहीं, ये जो पर्वत है ये भी उभार है। तो जब किसी से व्यक्ति मिलता है, एनर्जी के साथ मिलता है, सामने वाले को ऐसा लगता है जैसे सदियों से इनको जान रहे हैं, इतने एनर्जेटिक होते हैं।
और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। चंद्र पर्वत ऑलवेज विदेश में रहने वाले का अच्छा, इनका तो अति अच्छा है। अब देखिए एक एक करके मैं लेता हूं। ये फोर्क, ये व्यक्ति को यात्राएं भरपूर करवाएगा जीवन में। ये जीवन रेखा से निकलने वाली शाखा है, प्लस यहाँ पर ये ट्रायंगल, ये विदेश से धन प्राप्ति या व्यक्ति को कवि बनाता है। ऐसे ट्रायंगल यहाँ पर दो से तीन है। और जब चंद्र आपका अच्छा होता है तो पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, बहुत अच्छे परचेसर होते हैं और विदेश से संबंध आता ही है जो ऑलरेडी इनका है ही है। और एक बुध रेखा है, उसके द्वारा एक ग्रेटर ट्रायंगल भी बन रहा है और एक मनी ट्रायंगल भी बन रहा है। तो जब मनी ट्रायंगल होता है किसी व्यक्ति के हाथ में तो राहु रेखा है उन्हें इतना आर्थिक नुकसान नहीं देती जितना बिना मनी ट्रायंगल। आज एक व्यक्ति पर्सनल palmistry के लिए आया था, उस व्यक्ति के हाथ में एज बयालीस से लेकर अप टू फिफ्टी फोर तक कम से कम तेरह राहु रेखाएं थी, तेरह। त्रस्त हो चुका था जीवन से, त्रस्त। इतनी हालत मनी ट्रायंगल ना हो तो खराब कर देती है राहु रेखाएं, इतनी ताकत रखती है। हाँ, अगर बहुत अच्छी फिश साइन है पैसा देने की तो इतना प्रॉब्लम नहीं आता, पर फिर भी बिना पर मनी ट्रायंगल से अगर राहु रेखा है, अगर मनी ट्रायंगल नहीं है और राहु रेखा है तो जीवन में त्रस्त हो जाता आदमी राहु रेखाओं से भी। और ये फोर्क बन रहा है तो ऐसे लोग बहुत शार्प कम्युनिकेशन वाले होते हैं, इनका कम्युनिकेशन बहुत अच्छा होता है। शुक्र पर्वत काफ़ी उत्तम है, तो अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, खुद का प्रेजेंटेशन अच्छा रखना, ये सारे गुणधर्म पाए जाते हैं। हृदय रेखा पर भी देखिए, ये जब इस तरह का फॉर्मेशन बनता है तो ऐसे लोग बहुत अच्छी तरह से अपनी बातों को समझा पाते, बहुत अच्छी तरह से। और सारी हृदय रेखा जुपिटर माउंट से शुरू हो रही है, तो बहुत भरोसे लायक इंसान होते हैं। किसी के सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से देकर आएंगे, ये इनकी फितरत होती है। और ये देखिए, ये जो लाइन है, ये मित्रों को, सगे संबंधियों को ये हेल्प करेंगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा। और ये देने के बावजूद, नहीं आने के बावजूद भी ये लोग हेल्प करते हैं।
ऐसे इस palmistry चैनल पर सैकड़ों लोग मिले इन लाइनों वाले, और सबने ये बातें कबूल की है कि हमें पता है कि ये देगा नहीं तो भी हम उनको हेल्प करते हैं। ये सेवा भावी स्वभाव रहता है इनका। और ये लाइनें माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है, और एक दो फ्लट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। माइंड लाइन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, जुपिटर से स्टार्ट हो रही है तो व्यक्ति काफ़ी महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। एक यहाँ पर प्रेशर यव बना था और ये एज होगी इस यव की अंदाजित 31 से लेकर अप टू 42 तक जीवन में प्रेशर रहेगा, 42 के आसपास तक। एक दो साल प्लस माइनस गिनना इतनी एक्यूरेसी नहीं दे पाते। और उसके बाद माइंड लाइन पर कोई प्रेशर नहीं है, उत्तम तरीके से बुध की तरफ भी देख रही है लाइन, तो पैसा कमाने का गुणधर्म भी रहता है और फोर्क बनता है, तो शार्प माइंड के भी होते, तुरंत निर्णय लेने वाले होते, इतने क्विक डिसीजन लेते कि हम सोच भी नहीं सकते, प्लस बहुत अच्छे कम्युनिकेटर होते। अब इनके जीवन रेखा पर चलते हैं। जीवन रेखा पर देखें तो जो फोटोग्राफ में मुझे शो हो रहा है वो हिसाब से मैं जजमेंट दे रहा हूँ। एक 22 के आसपास कोई बदलाव आया होगा और उसी पीरियड में एक राहु रेखा ने भी काटा था उसके आसपास में ही। या तो घर बदला होगा, देश बदला होगा या शहर बदला होगा। यहाँ पर मुझे जीवन रेखा नहीं दिख रही है, तो ये 22 के आसपास से लेकर ये 27 तक जीवन संघर्षपूर्ण रहा होगा इनका। उसके बाद 27 के आसपास भी या तो देश बदला होगा, घर बदला होगा या शहर बदला होगा, कोई ना कोई वस्तु हुई होगी इनके साथ, और इस लाइन ने इनके जीवन में सहनाई बजाई। 29 में शादी हुई, उसके बाद 31 में एक राहु रेखा काटती है और एक 36, और उसके बीच में भी हर 2-3 साल में छोटी-छोटी राहु रेखाएं तो थी। अब ये चल रहे 40 में, 40 में भी देखिए आप एक हल्की सी राहु रेखा है और एक बहुत बड़ा बैक साइड में ऑफशूट निकल रहा है। अब इसकी एज निकालने में थोड़ी तकलीफ होती है, ये यहाँ से निकल रही है या उसके एक साल बाद निकल रही है या छः महीने बाद निकल रही है, ये पता नहीं चलता, पर कोई ना कोई बड़ा गेन इनको जीवन में मिलने वाला है इस ऑफशूट से। उसके बाद 42 के आसपास एक राहु रेखा काट रही है और यहाँ पर भी ऑफशूट है।
ये भी कोई ना कोई गेंद देगा। फिर 44 के आसपास एक राहु रेखा काट रही है और इसके बाद भी एक ऑफशूट है और एक 44 के बाद 46 में है राहु रेखा और ये भी एक ऑफशूट है। तो इतनी जब राहु रेखा आएगी तो थोड़ी सी तकलीफ आएगी जीवन में, और उस पीरियड में अगर ये गल्फ में होंगे तो ज़्यादा पेन उठानी पड़ेगी। पर फिर भी मैं कहूँगा मनी ट्रायंगल भी है तो बहुत ज़्यादा तकलीफें नहीं आती, पर नेगेटिविटी बढ़ जाएगी। और जिस तरह का इनके पास साइन है तो ये आर्थिक नुकसान इतना तो नहीं देगी, पर जैसे पूरी होगी कोई ना कोई गेन भी मिलेगा, क्योंकि ऑफशूट चल रहे और ये तो गोपूछ की तरह ऑफशूट है, यानी ये पीरियड इनके लिए काफ़ी उत्तम रहने वाला है। 46 पर आ गए, 46 के बाद एक राहु रेखा काटेगी, ये लगभग तीन साल 49 में, और 49 और 6 छप्पन के आसपास और एक राहु रेखा काटेगी, और यहाँ पर भी ऑफशूट है। अब ये तो हो गए राहु रेखा और ऑफशूट के साथ ही बात, पर साथ साथ में अगर सारे ऑफशूट में गिनूं तो देखिए कितने सारे प्रोग्रेस लाइन है इनके हाथ में। ये इतनी प्रोग्रेस लाइन है इनके हाथ में। तो मैंने कई बार कहा है, अगर आपके हाथ में पॉजिटिव साइन है तो वो एक जगह उसका इफेक्ट नहीं होता, कई जगह पर इफेक्ट होता है, और नेगेटिव साइन है तो भी उसका कई जगह पर इफेक्ट होता है, उसे समझना भी जरूरी है। और इसके बारे में मैं चर्चा कर ही चुका हूँ। अब इनकी धन रेखा पर ये लगभग कट लगा होगा इनको जीवन में 29 में हो सकता है शादी का खर्चा किया हो इन्होंने। एक कट इनको यहाँ लगा लगभग 35 के आसपास। इस धन रेखा पर 33 में कट लगा, 32 में एक इस धन रेखा पर 36 में कट लगा, एक 37 में इस पर कट लग रहा है, एक कट 38 में लग रहा है, एक 39 में लग रहा है। और यहाँ पर ये नया काम चालू करेंगे इसी एज में, और शुरुआत करते ही एक कट आकर यहाँ पर काट रहा है, और यहाँ से ये धन रेखा अच्छी बन रही है, यानी एज 41 के आसपास से इनको जीवन में ग्रोथ दिखेगी एक साल कहीं ना कहीं। और कोई भी नया बिजनेस शुरू करता है व्यक्ति तो कहीं ना कहीं उतना तुरंत के तुरंत तो गेन होता नहीं और इन्वेस्टमेंट बढ़ जाता है, तो कहीं ना कहीं इनकम इनको एक साल कमज़ोर रहेगी, एक या सवा साल, और उसके बाद इनको प्रोग्रेस मिलेगी और वो धन रेखा पर भी दिख रहा है। और यहाँ पर ये सारे इन्वेस्टमेंट के कट है, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये एक कट आपको 46 के आसपास थोड़ा सा लगेगा, एक छोटा सा कट आपको 51 या 52 के आसपास लगेगा। बड़े कट नहीं है, थोड़े से आर्थिक नुकसान जाते हैं। ये इन्वेस्टमेंट से इनकम, उस पर भी एक दो कट लगेंगे। एक कट लगेगा आपको इन्वेस्टमेंट वाली लाइन पर 44 के आसपास और एक कट 46 के आसपास लगेगा। फिर एक कट यहाँ पर है 56 एंड हाफ के आसपास, एक 58 एंड हाफ के आसपास है। ये छोटे छोटे कट है, वो हर बिजनेस में छोटा मोटा नुकसान जाता है, इतना कोई बड़ा कट नहीं है कि जिससे 19-20 हो जाए जीवन में। अब चलते हैं धन रेखा पर। अब देखिए यहाँ तक मल्टीपल इनकम होने के बावजूद इतनी कोई दमदार धन रेखाएं नहीं थी। खर्च का पैमाना रहा होगा इनके जीवन में और इतनी कोई दमदार नहीं थी। ये देखिए यहाँ तो जीवन एक्सपेंसिव रहा होगा, 37 से लेकर यहाँ तक जीवन एक्सपेंसिव, यानी ये समझो ना आप, ये कट लगा उसके बाद अभी 40 तक ही समझ लो आप। और यहाँ पर ये निर्णय ले रहे और निर्णय लेने के बाद एक कट लगेगा इनको और यहाँ से इनकी फिर ग्रोथ चालू होगी। अगर ये कट लग चुका है या लगने वाला है, उसके बाद आपको जीवन में ग्रोथ मिलेगी। या तो शुरुआत करते थोड़ा सा कोई ना कोई नुकसान जाएगा, और ये प्रोसेस आप पहले से ही कर रहे हो लगभग 38 के आसपास से, और यहाँ से आपको ग्रोथ मिलनी चालू हो जाएगी। और ये कट भी आपको परेशान करेगा, ये लगभग 40 के आसपास ही लगा कट आपको। और ये 41 के आसपास से मेरे आकलन के अनुसार 41 से लेकर 55, 56 तक आपको ट्रिमेंडस ग्रोथ मिलेगी। ये आपके जीवन का गोल्डन पीरियड होगा, गोल्डन पीरियड। बहुत सारा धन कमाओगे और उसमें से बचेगा भी भरपूर। उसके बाद वापस आपकी ग्रोथ कमजोर होगी अप टू यहाँ तक, और ये पीरियड होगा आपके जीवन का लगभग 55, 56 से लेकर 61 तक। ये 6-7 साल ग्रोथ कम रहेगी, उसके बाद फिर वापस ग्रोथ मिलनी चालू हो जाएगी।
ये कम ग्रोथ वाला पीरियड जाएगा आपका, पर ये एक सुपर गोल्डन पीरियड आपकी राह देख रहा है एक साल के बाद। पर इन्वेस्टमेंट अभी से चालू कर दो, क्योंकि कोई farming करते ही तुरंत तो प्रोडक्ट उगेगा फिर पैसा आएगा, तो एक साल के बाद आपके जीवन में, और मैं, मुझे तो लगता है कि आपने इन्वेस्टमेंट चालू कर दिया होगा शुरुआत से ही, ये लगभग इस एज के आसपास से शुरू कर दिया होगा, थर्टी सेवन या थर्टी एट क्या, और उसमें एक दो घट घाटे भी आपको गए होंगे, पर फोर्टी वन से कोई घाटा नहीं है, छोटे मोटे घाटे मैंने बता दिए। तो आशा रखता हूँ आपके सभी प्रश्नों के जवाब आपको मिल गए होंगे, और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।